आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज विटिलिगो की बात करेंगे। त्वचा के ऊपर सफ़ेद दाग हो जाते हैं। इसके निराकरण के लिए आप जो प्लांट देख रहे हैं, इसको Bhringraj कहते हैं, Eclipta_alba, और यह asteraceae फैमिली का प्लांट है। बहुत अच्छा कार्य करता है। लीवर और स्प्लीन रेमिडिएशन के माध्यम से अपना कार्य करता है। किस प्रकार से आप इसको यूज़ कर सकते हैं साथियों, आज इसको जानेंगे। आपको पता होना चाहिए, ये जो प्लांट है इसके अंदर विभिन्न प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट्स और नेचुरल कंपाउंड पाए जाते हैं जो body की इम्यूनिटी को बढ़ाने में अपना कार्य करते हैं। इसके अंदर थायोफिन एसिटाइलिन पाया जाता है, स्टिग्मासिटेरोल, बीटा सीटासिटेरोल, वीराजाइन, ल्यूटियोलिन, पॉलीपेप्टाइड, पॉलीएसिटाइलिन और wedelolactone और Coumestans नाम का एक कंपाउंड पाया जाता है जो फंक्शनल एनालॉग का कार्य करता है कुमेरिन का। जो कुमेरिन होता है वो नेचुरल ब्लड थिनर का भी कार्य करता है। अब जो इसकी केमिकल कॉन्स्टेंट पाए जाते हैं, यह क्या होता है कि लीवर के माध्यम से और स्प्लीन के माध्यम से अपना कार्य करते हैं। jaundice आपने सुना होगा, इसको कामला भी कहते हैं। jaundice के निराकरण के लिए आप इसका swaras बना लीजिए। पूरे प्लांट का swaras लेंगे तो अच्छा होगा, और उसमें दो से तीन दाने काली मिर्च के मिलाकर दस से पंद्रह एम एल इसका सेवन हमें करना चाहिए। एक महीने के अंदर देखेंगे कि jaundice की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाती है। कई बार क्या होता है, माताओं और बहनों में बहुत कॉमन समस्या होती है गर्भस्राव की। तीसरे चौथे महीने में गर्भपात हो जाता है। ऐसी अगर कोई समस्या हो गई है तो इसका swaras का आप दूध के साथ सेवन कीजिए। एक महीने करने के बाद देखेंगे कि ये समस्या फिर दोबारा नहीं होती है। इसके अलावा अगर इंद्रलुप्त की समस्या है, बाल समय से पहले पक गए हैं या ग्रे हो गए हैं या फिर बाल डेंस नहीं है, हल्के बाल हैं, इंद्रलुप्त की समस्या के निराकरण के लिए आप इसका swaras बनाकर बालों में लेप कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, पूरे प्लांट का पंचांग ले लीजिए, उतनी ही मात्रा में गुड़हल के फूल और मेथी दाना भिगा दीजिए। बारह घंटे बाद इसको आप महीन पेस्ट बना लीजिए और बालों पे अप्लाई कीजिए। आप देखेंगे धीरे धीरे इंद्रलुप्त की समस्या भी दूर हो गई, घने काले बाल आपके आ जाते हैं और बहुत अच्छा एक कार्य करता है। साथ ही साथ यौन शक्ति बढ़ाने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो बीज होते हैं वो sexual_vigour को बढ़ाने वाले होते हैं और बहुत अच्छा ये अपना कार्य करते हैं। त्वचा के ऊपर अगर सफ़ेद दाग हो गए हों तो आप इसको इसके पत्र और काले तुलसी के पत्र लेकर उसका पेस्ट बनाकर स्किन के ऊपर लगा सकते हैं।
धीरे धीरे जो सफ़ेद दाग हैं वो दूर हो जाते हैं। यह नेचुरली क्या करता है, बीटा सेल्स की सिंथेसिस को प्रमोट करता है और HbA1c का लेवल शरीर के अंदर कम करता है और डायबिटीज़ के निराकरण में अपनी भूमिका निभाता है। इसके अलावा नोजिया या वोमिटिंग की अगर समस्या हो तो भी हमें इसका डिकॉक्शन मिलाकर सेवन करना चाहिए। अल्सर की समस्या हो तो यही डिकॉक्शन अल्सर में भी बहुत अच्छा कार्य करता है। खांसी की समस्या हो तो इसके पंचांग का सुरस निकाल कर शहद मिलाकर सेवन करना चाहिए। स्वर भंग की समस्या हो तो इसको का सुरस लेकर उसमें थोड़ा सा घी मिला लें और उसको धीमी धीमी आंच पर पका लें और उसके बाद 10 से 15 एमएल इसका सेवन करें। इस प्रकार से यह आपके सफ़ेद बालों को काला करने के लिए या बालों, बाल ना हो, इंद्रलुप्त की समस्या हो, उसके लिए, लीवर और स्प्लीन के रेमेडिएशन के लिए, स्वरभंग की समस्या के निराकरण के लिए, डायबिटीज़ की समस्या या गर्भस्राव की कोई समस्या है उसके निराकरण के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ध्यान ये रखना है कि ये डायूरेटिक होता है, मूत्रल का कार्य करता है। कई बार हम डायूरेटिक्स ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए लेते हैं, जैसे कि लेसिक्स या फ्रूसीमाइड। तो ऐसी अवस्था में ब्लड प्रेशर ज़्यादा डाउन हो जाता है। तो एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग अगर आप ले रहे हैं तो इसकी मात्रा का भी आप कंट्रोल्ड अमाउंट में लीजिए या फिर दवाई को अपना थोड़े दिन के लिए बंद कर दीजिए, फिर ज़्यादा लाभ होता है। अगर ये जानकारी आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ, तब तक के लिए आपको सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।